हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ntpc का जो आपका admit card है वो कब तक आ सकता है। और जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं, फोर और सिक्स लेवल के जो admit card हैं वो कब से लिंक आउट हो जाएगा और जो बचे हुए लेवल्स हैं जैसे दो, तीन और पाँच, इनका अब तक इनका जो एग्ज़ाम है यानी कि इनका जो admit card है आपका कब तक आ सकता है, इनका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। रेलवे चेयरमैन की तरफ से एक बड़ा ऑफिशियल नोटिस जो है वो जारी किया जा चुका है। इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि ये एक न्यूज़पेपर की कटिंग है, इसके अंदर लिखा गया है पाँच मई से डाउनलोड कर सकेंगे Ntpc का admit card, यानी कि पाँच मई को आप अपने admit card download कर सकते हैं। वो कैंडिडेट जो फोर और सिक्स लेवल के लिए क्वालिफाई हुए हैं वो कैंडिडेट पाँच मई से अपना admit card download कर सकते हैं। इसके अंदर और देखते हैं क्या लिखा है। रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी की नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी Ntpc के द्वितीय चरण की परीक्षा मई में होगी। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में शामिल होने वाले पाँच अभ्यर्थी पाँच मई को अपनी परीक्षार्थी अपने पाँच मई को admit card download कर सकते हैं, जबकि तीस अप्रैल को यानी कि तीस अप्रैल को वो अपना सिटी इंटीमेशन देख सकते हैं। वो उसका लिंक जो है अपलोड किया जा किया जाएगा तीस मई को आरआरबी की वेबसाइट पर। परीक्षा केंद्र वाले ज़िले को देखने और admit card download करने के लिए परीक्षार्थियों को अपना पहले का रोल नंबर इस्तेमाल करना होगा। बारह अप्रैल को आरआरबी ने सीबीटी टू के लिए परीक्षा तिथि घोषित कर दी थी, जिसके अंतर्गत केवल चार और छः परीक्षार्थी इस लेवल इस परीक्षा में हिस्सा ले सकेंगे। आरआरबी इलाहाबाद में कुल चार हज़ार तीन सौ से अधिक पद हैं। आरआरबी के चेयरमैन आर ए जमाली ने बताया है कि दस दिन पहले वेबसाइट के माध्यम से परीक्षार्थियों यह पता कर सकेंगे कि उनकी परीक्षा किस शहर में है और पाँच दिन पहले या चार दिन पहले आपका जो है admit card download हो जाएगा, तो आपको सारा ही पता चल जाएगा कि, कि कब आपकी जो है एग्ज़ाम है और कहाँ है और क्या टाइमिंग है। सबसे पहले उस नोटिस से पहले ये वाला नोटिस जो है जारी किया गया था, जिसके अंदर रेलवे ने बताया था कि जो एग्ज़ाम है वो कब से कब तक चले हैं और सी बी टी टू का एग्ज़ाम कब तक चला है और उसके बाद लेवल फोर और सिक्स के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए जो एडमिट कार्ड हैं या जो उनका एग्ज़ाम है कब कंडक्ट कराया जाएगा। इसके अंदर ये भी लिखा गया था, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट पैरा पॉइंट है फोर, वेतन स्तर यानी कि लेवल टू और थ्री के परीक्षा कार्यक्रम की घोषणा बाद में की जाएगी। बाद का मतलब आपको एक वीक का समय भी मिल सकता है और हो सकता है कि जिस दिन आपका पाँच मई को एडमिट कार्ड जाऊँ डाउनलोड हो तो हो सकता है कि बा, बाद में जो बचे हुए लेवल्स हैं यानी कि दो, तीन और पाँच, उनका भी आपका एग्ज़ाम डेट जारी किया जा सके। इसलिए आप मानकर चलिए कि आप सभी का जो एग्ज़ाम है वो नौ मई को ही स्टार्ट होगा। नौ मई तक आपकी जितनी भी तैयारी है आप उसको कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि नौ मई के बाद आपको टाइम मिले या ना मिले इसकी कोई श्योरिटी नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि मई के अंदर ही ये सभी एग्ज़ाम जो हैं सी बी टी टू के वो कंप्लीट करा लें। और रही बात नॉर्मलाइजेशन की, तो इस बार नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस है वो ना के बराबर रहेगा, क्योंकि सभी जोन के जो एग्ज़ाम है वो एक ही दिन होंगे, एक से दो शिफ्ट में हो सकते हैं लेकिन दो दिन नहीं हो सकते। ये पहले ही आरआरबी ने बता दिया था कि नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस होगा वो अब ना के बराबर होगा। तो आप नॉर्मलाइजेशन के भरोसे ना रहें, अपनी तैयारी पर ही फोकस ज़्यादा से ज़्यादा रखें और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएं और रिवाइज़ करते रहिए। अगर आप ये सब अच्छे से पढ़ रहे हैं और रिवाइज़ कर रहे हैं, मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। जैसे ही कोई दूसरी न्यूज़ आएगी, दूसरी अपडेट आएगी Ntpc से रिगार्डिंग, तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। उससे पल पल अपडेट रहने के लिए Ntpc से या गवर्नमेंट जॉब्स की जो न्यूज़ है उनसे आप पल पल अपडेट रहें। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।